Jharkhand के धनबाद जिले में एक अंडरपास के नीचे मिट्टी धंसने से चार मजदूरों की मौत हो गई। सभी मजदूर मंगलवार यानी 12 जुलाई की रात इसी निर्माणाधीन अंडरपास के नीचे काम कर रहे थे। यह हादसा Pradhankanta रेलवे स्टेशन के पास हुआ। हादसे में दो मजदूर घायल भी हुए, जिन्हें पास के अस्पताल में इलाज के लिए भेजा गया। जानकारी के मुताबिक रेलवे ट्रैक के नीचे अंडरपास का निर्माण कार्य चल रहा था। रेलवे ट्रैक से मालगाड़ी गुजरने के दौरान यह हादसा हुआ। आज तक से जुड़े सिथुन मोदक की रिपोर्ट के मुताबिक मिट्टी धंसने के कारण छह मजदूर मलबे में दब गए। इन सभी को पास के अस्पताल में पहुंचाया गया, लेकिन डॉक्टर ने चार को मृत घोषित कर दिया। काम के दौरान रेलवे का कोई अधिकारी मौके पर नहीं था। ये घटना रात करीब आठ बजे घटी है। हालांकि स्थानीय थाने को सूचना दिए जाने के बाद भी दस बजे तक पुलिस मौके पर नहीं पहुंची थी। घटना के बाद ग्रामीणों ने रेलवे पर लापरवाही से काम कराने का आरोप लगाया है। स्थानीय लोग घटनास्थल पर पहुंचकर प्रदर्शन करने लगे। ग्रामीणों ने मांग की कि मृतक मजदूरों के परिवार वालों को मुआवजा मिले और हादसे के लिए जिम्मेदार व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई हो। इसके बाद धनबाद के डीआरएम ने Pradhankanta स्टेशन पर ग्रामीणों को लिखित आश्वासन देने की बात कही। सिथुन मोदक के अनुसार मिट्टी के नीचे दबने वाले मजदूरों में निरंजन महतो, पप्पू कुमार महतो, विक्रम कुमार महतो और सौरभ कुमार धीवर शामिल थे। एक मृतक मजदूर की बेटी तनुश्री महतो ने आज तक को बताया कि वहां सुरक्षा मानकों के तहत काम नहीं किया जा रहा था। उसने रेलवे पर लापरवाही का आरोप लगाया और सरकार से अपनी बड़ी बहन के लिए नौकरी देने की मांग भी की है। एक घायल मजदूर छोटेनाथ महतो ने मीडिया को बताया कि हादसे के बाद ठेकेदार और मुंशी सहित दूसरे लोग भाग गए। उन्होंने बताया कि मालगाड़ी के पास होने के कारण ये घटना हुई। हादसे के बाद बुधवार यानी तेरह जुलाई की सुबह भी लोग घटनास्थल पर धरने पर बैठे हैं। ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन ने बताया कि घटना के बाद रात में कई ट्रेनें डाइवर्ट या रद्द कर दी गईं। ट्रेन डाइवर्ट या लेट होने के कारण dhanbad station पर भी यात्री परेशान हो गए। हालांकि सुबह पाँच बजे के बाद लाइन क्लियर हुई और Pradhankanta धनबाद गया रूट पर ट्रेन सर्विस शुरू हो गई। शुक्रिया।